वर्दी की चाह रखने वाले युवाओं के लिए खुशखबरी, bihar police में साठ हजार से ज़्यादा नए पदों पर होगी बहाली। वर्दी की चाह रखने वाले युवाओं को एक बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है, क्योंकि बिहार सरकार ने राज्य में पुलिस के खाली पदों को भरने की प्रक्रिया तेज कर दी है। गृह विभाग ने बुधवार को इसको लेकर संकल्प जारी कर दिया है। मिली जानकारी के अनुसार गृह विभाग ने कैबिनेट बैठक के बाद पुलिस के सड़सठ हजार नए पदों के सृजन का संकल्प जारी कर दिया है। इन पदों पर एक साल में करीब चार हजार एक सौ बिरासी करोड़ अट्ठाईस लाख रुपए खर्च का अनुमान लगाया गया है। बता दें कि bihar police ने आगामी तीन सालों के अंदर राज्य में दो दशमलव छियासी लाख पुलिसकर्मी की ज़रूरत को पूरा करने का लक्ष्य बनाया है। इसको लेकर इसे सड़सठ हजार नए पदों के सृजन के बाद अड़तालीस हजार चार सौ सतहत्तर पदों पर डायरेक्ट भर्ती की जाएगी। bihar police की सीधी भर्ती के तहत अड़तालीस हजार सात सौ से ज़्यादा पदों में से बीस हजार नौ सौ सैंतीस पद दरोगा और उसके बराबर के होंगे। सिपाही के लिए बाईस हजार पद होंगे और ड्राइवर के लिए दस हजार। ड्राइवर के पचपन सौ पदों पर सीधी भर्ती होगी। इसके साथ ही emergency response support system dial एक सौ बारह का दूसरा चरण लागू करने के लिए उन्नीस हजार दो सौ अट्ठासी पद भरे जाएंगे। डायल में एक सौ बारह के लिए इंस्पेक्टर रैंक में अढ़ाई सौ पद होंगे, दरोगा के लिए अठारह सौ उनतीस होंगे, जमदार के लिए बारह सौ अठारह और हवलदार के लिए उनतीस हजार, चालक हवलदार के लिए छः सौ चौरानवे पद, चालक सिपाही के लिए तेईस सौ तिरानवे और सिपाही के लिए नौ हजार नौ सौ बानवे पद भरे जाएंगे। इसको लेकर वित्त विभाग और कैबिनेट में मंजूरी दे दी है। मालूम हो कि रजिस्टर्ड जनरल ऑफ इंडिया को आधार पर बिहार की जनसंख्या अगले तीन साल में करीब तेरह करोड़ बाईस लाख पैंसठ हजार के पास पहुंच जाएगा। इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए बिहार के मुख्यमंत्री कई बार कह चुके हैं कि राज्य में फिलहाल पुलिसकर्मियों की संख्या कम है, इसको अधिक बढ़ाने की ज़रूरत है। इस लिहाजा वो भर्ती को लेकर भी दिशा निर्देश जारी करते रहते हैं। एक अनुमान के मुताबिक राज्य के अंदर साल दो हज़ार छब्बीस तक करीब दो लाख छियानवे हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस पुलिसकर्मियों की ज़रूरत होगी। जनवरी दो हज़ार इक्कीस को प्रति एक लाख की आबादी पर पुलिसकर्मियों का राष्ट्रीय औसत एक सौ तिरानवे दशमलव पंचानवे और बिहार का एक सौ सोलह दशमलव बिरानवे है। इसको लेकर अब ये फैसला लिया गया है। वैसे वर्तमान में bihar police में स्वीकृत पदों की संख्या एक लाख बानवे हजार दो सौ चौहत्तर है।